पूर्व मंत्री एवम कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता कॉल सिंग ठाकुर ने भाजपा सांसर्थ कंगना रनौत पर फिर से जुबानी हमला बोला है पंडोहों के साथ लगते डियोट गाउं का दौरा करने पहुंचे कॉल सिंग ठाकुर ने कहा कि कंगना के बयानों की अब कोई कदर नहीं रही है इसलिए वो जो बयान देती है उनके प्रती किसी भी तरह की गंभीरता ना दिखाई जाए कंगना को इतिहास की कोई जानकारी नहीं है वो सिर्फ बिना मतलब की बातें ही करती है कंगना को पहले देश और परदेश के इतिहास को सही ढंक से जानने की जरूरत है अगर स्वर्गय जवाहरलाल नहरु देश के परधान मंतरी नहीं होते तो आज हिमाचर परदेश अस्तित्व में ही नहीं आता आज हिमाचर पंजाब राज्य का एक भाग होता उन्होंने हिमाचर परदेश को अपनी एक अलग पहचान दिलाई उसके बाद स्वर्गय इंदिरा गांधी ने इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिलाया कंगना को पहले अपनी पार्टी के परधान मंतरी की तरफ देखना चाहिए और लोगों को यह बताना चाहिए कि वे परदेश के लिए क्या कर रहे हैं कंगना जी को अब कोई गंभीरता से ना लिया करें आप लोग उसके ब्यान के अब कोई कदर नी रह गई है इसलिए अब अब कंगना को तो था था पैल इपरुशना चाहिए पर्धानमंतरी की तरह देखना और प्रधान मंत्री जी ने हिमाहित्र प्रदेश को क्या दिया है इसके बारे में बोलना चाहिए प्रियंका गांधी परिवार का हिमाहित्र प्रदेश के लिए बहुत बड़ा उब्दान है अगर जो आलाल नहरूना होता तो हिमाहित्र प्रदेश और में आता हिमाहित्र प् परिवार का बहुत बड़ा योगदान हिमाश्टर परदेश के लिए आज हिमाश्टर का जो भी विकास हुआ है कॉंग्रेस पार्टी के बदलत हुआ है कौन काम से रोक रहा है उनको विधायका काम होता है अपने छोल्ष से विकास के काम करें और हमॉत क्याベर्ड बना है मैंने उसको पाला एक थेक्यदार बनाया पार्टी का झाद आदेश मना इसको जील्ह का देख्ष बनाया उच्वाल हेमाचर के लिए मंडी से ओमेश भारदवाज की रिपोर्ट This news is brought to you by Rainbow International School, Nagrota Bhagwa. Rainbow International School is spreading his different colors of glory in terms of holistic and value-based education among the students. Dr. J.R. Karshav, Director, Rainbow Group of Schools Delhi and Himachal, has a wide vision in terms of education. School organizes many activities and competitions in terms of curricular and non-curricular areas for all-round development of students. School provides German language classes along with coaching of sports like cricket, gymnastics, table tennis, weightlifting, horse riding and many moves. School has been accredited with Kelo India Residential Academy of Table Tennis and Weightlifting. HPCA has set up its cricket training center in school. School is providing all the facilities including sonar, ice baths, screen baths, jacuzzi, physiotherapy within the campus. Best results in grade 10 and 12. Many students have selected in different medical and engineering colleges. Also got placement in national and international level. School provides great platform for robotics through Atal Pencilia, awarded with International School Award three times and Microsoft Showcase School two times. Greatest achievement is to have Tim and Meshika and Sky Observatory. School is ready to provide training to each and every child of school to get ready to face the faculties of 21st century. One night You Can A